जिले के कोलारस थाना क्षेत्र के पडोरा गांव की आदिवासी बस्ती में बेटी की शादी में मिठाई बनाने के दौरान एलपीजी गैस सिलेंडर में आग भड़क गई। गैस सिलेंडर में एकाएक भड़की आग को देख मौके पर मौजूद हलवाई सहित परिवार के सदस्य भाग खड़े हुए। इस घटना में बने पकवान सहित खाना बनाने की सामग्री जलकर खाक हो गई, जिसे देखकर बेटी के पिता फूट फूट कर रोने लगे। दुल्हन के भाई अरविंद आदिवासी ने बताया कि मौके पर मौजूद सभी लोग आग को देखकर डर गए थे, इसीलिए सभी लोग मौके से भाग खड़े हुए। आगजनी की सूचना डायल हंड्रेड को दी थी। पुलिस के साथ सभी लोग मौके पर पहुंचे थे, लेकिन तब तक मिठाई और खाना बनाने का सारा सामान जलकर खाक हो चुका था। दुल्हन के पिता बनवारी आदिवासी का कहना है कि आगजनी की इस घटना से उन्हें पचास हजार रुपए का नुकसान हुआ है। शनिवार को बेटी की बारात आनी है और खाना और मिठाई बनाने का सारा सामान जलकर खाक हो चुका है। उसके पास इतने पैसे भी नहीं हैं जिससे वह सामान को खरीद कर ला सके। दुल्हन के पिता ने मदद की गुहार लगाई है।
क्या नाम है आपका?
सर अरविंद नाम है।
अच्छा जी, तुम्हारे यहाँ आग लगी है, क्या हो रहा था तुम्हारे घर पे, क्या काम चल रहा था?
सर जी बर्फ़ी का सामान कुछ मिठाई बन गई थी और कुछ और बनाने के लिए शक्कर डाली। सर उसमें अचानक आग लग गई।
किस क्या कार्यक्रम था तुम्हारे यहाँ पे?
सर हमारा आज बहन की शादी थी सर।
मेरी बहन की शादी
कब की?
अब बीस तारीख थी।
कल बारात
कल की शादी थी।
हाँ कल बारात आएगी।
तो कल बारात आनी थी आपके गांव में और उस बारात की शादी की तैयारी और खाना बन रहा था।
हाँ हाँ सर। हाँ सर खाना बनना था।
अच्छा, उसी सब दौरान सिलेंडर में आग लग गई।
हाँ सिलेंडर में आग लग गई सर।
अच्छा, कितनी बहनें हैं आपकी?
सर हमारी चार बहनें हैं।
कौन सी बहन की शादी थी?
दूसरे नंबर।
हमारी ज्योति नाम की दूसरी हमसे छोटी थी।
अच्छा अच्छा, किसी के कोई जनहानि तो नहीं हुई?
नहीं सर बच गए।
नहीं सर किसी की नहीं। सब बच गए सर चौराहे पे आ गए थे सर। कुछ लोग।
सभी।